हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल टू यू ऑल। और मैं विनयत्री स्वागत करता हूँ आप सब लोगों का हमारे इस इनिशिएटिव में, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं fourth class of Pteridophyta, that is Pteropsida. So इस टेरोप्सिडा के कुछ एग्जांपल्स के बारे में बात करने से पहले हम एक छोटा सा रिकैप लेते हैं कि हमने अभी तक इस चैप्टर में क्या चीज़ें किस तरह से कवर की हैं। तो हमने स्टार्ट किया था क्लासिफिकेशन से। We had started our discussion with this classification of plant kingdom, and इस plant kingdom we had a discussion that हम PLANT KINGDOM जो किंगडम प्लांटे है उसको सब किंगडम्स में डिवाइड करते हैं, जिसमें आते हैं क्रिप्टोगैमे एंड फिनेरोगैमे। और क्रिप्टोगैमे को हम तीन डिविजन्स में डिवाइड करते हैं, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। और फिनेरोगैम्स को हम डिवाइड करते हैं स्पर्मेटोफाइटा। तो ये हमारे चार डिविजन्स हो जाते हैं टोटल। इन चार डिविजन्स में फर्दर डिवीजन होते हैं, जैसे थैलोफाइटा को हम फर्दर डिवाइड कर देते हैं सब डिविजन्स में, एल्गे में, ठीक है। और स्पर्मेटोफाइटा को जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में। अ, इनमें हमने बात की थी कि जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं कि थैलोफाइटा। सो थैलोफाइटा में मैंने आपको बताया था कि they are commonly known as algae. और ये जो एल्गे हैं हमारे तीन तरह के हैं, Chlorophyta green algae, Rhodophyta red algae and brown algae is Phaeophyta. इसके बारे में, इनके एग्जांपल्स के बारे में, जैसे क्लोरोफाइटा के बारे में हमने बात की थी, क्लैमिडोमोनास, वोल्वैक्स, वोल्वॉक्स, स्पाइरोगायरा, है ना। इसी तरह रोडोफाइटा में जेल ग्रेसिलेरिया, जेलिडियम, इन सब के बारे में हमने बात की। फायोफाइटा में हमने सरगासम के बारे में बात की, फ्यूकस के बारे में बात की, ठीक है। तो ये सब के एग्जाम्पल्स के बारे में, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स, फीचर्स के बारे में हमने डिटेल में बात की। आफ्टर दैट हमने बात की ब्रायोफाइट्स के, जो कि कॉमनली कहे जाते हैं एम्फीबियंस ऑफ PLANT KINGDOM, ठीक है ना, because they required water for the process of fertilization, ठीक है। सो, इनमें हमने बात की इनके तीन, अ, ग्रुप्स की, ब्रायोप्सिडा जिनको हम कॉमनली मोजेस बोलते हैं, जिसमें हमने स्फिग्नम और फिनेरिया की बात की। फिर हमने, अ, हेपेटिकोप्सिडा की बात करी, जिन्हें हम लीवर वर्ट्स बोलते हैं, Marchantia, Riccia, and after that we talked about hornworts, ठीक है। तो ये सब चीज़ों के बारे में हमने बात की। आफ्टर दैट हमने बात की टेरिडोफाइटा, और टेरिडोफाइटा में हमने बात की उनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, एंड फाइनली उनके चार क्लासेस के बारे में, जिसमें हमने इनके एग्जाम्पल्स के साथ इनकी बात की। जैसे लाइकोप्सिडा में मैंने आपको बताया था, अ, अ, से-, सेलेजिनेला के, नहीं आई एम सॉरी, अ, लाइको, अ, स्फिनोप्सिडा में हमने सेलेजिनेला की बात की थी। और, अ, जो है इसी तरह से आज जो हम बात करेंगे, अ, वो होगी टेरोप्सिडा की। और टेरोप्सिडा में हम बात करेंगे किसके बारे में, अ, FERNS के बारे में। और FERNS के बारे में जिनको हम कॉमनली FERNS बोलते हैं, यहाँ पर दो जीनस के बारे में हम बात करते हैं, एडियंटम एंड ड्रायोप्टेरिस। तो एडियंटम जो है यहाँ पर, ये एडियंशम या एडियंटम आप उसको बोल सकते हैं, मेडन हेयर फर्न के नाम से कॉमनली जाना जाता है। Dryopteris is commonly known as male shield fern, ठीक है। तो ये दो कॉमन FERNS हैं इस, अ, क्लास में।
हैबिटाट की बात करें तो वही सेम है, मॉइस्ट शेडी प्लेसेस में ये पाए जाते हैं। अगर आप किसी पुराने वेल की वॉल्स पर देखेंगे तो यहाँ वहाँ पर ये आपको मिल जाएंगे, ये किसी ब्रिज के वॉल पर आपको मिल जाएंगे। तो ये ऐसी जगह पर जहाँ मिल जाते हैं जहाँ पर मॉइस्चर कंटेंट होता है। And body is differentiated into roots, stem and leaf, ठीक है। रूट्स कैसी है? अगेन एडवेंटिशियस रूट्स है, मैंने आपको बताया था। अगर रेडिकल से कोई रूट अराइज ना करके दूसरे किसी पार्ट से, स्टेम से या लीफलेट से अराइज करती है तो हम उसे क्या बोलते हैं? Adventitious roots. Stems underground roots, underground stem होती है जिसको हम कॉमनली राइजोम बोलते हैं, मैंने आपको बताया था राइजोम अंडरग्राउंड, जैसे कि हमने लास्ट क्लास में बात की थी, ठीक है। उसके बाद लीफ जो है वो, अ, क्योंकि लार्ज साइज की होती हैं, एरियल होती हैं, इनको हम फ्रंट्स बोलते हैं। And they are pinnately compound. मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि एक लीफ जो है उसमें जब, अ, जो उसकी, अ, इंसीजन जब उसके लीफलेट में यानी कि उसकी लैमिना में हो जाता है और वो मिड रिब तक पहुंच जाता है तो लीव्स, लीफलेट्स में तब्दील हो जाती हैं, ठीक है ना, ये लीफलेट्स बन जाती हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, नीम के केस में दे सकते हैं और बहुत सारे प्लांट्स के केस में आप देख सकते हैं, FERNS के केस में आप देख सकते हैं। अब ये जो लीफलेट्स हैं इनमें एक स्ट्रक्चर होता है, एक येलो ब्राउन स्पॉट होता है जिसको हम बोलते हैं सोराई, सिंगुलर हम यूज करेंगे उसके लिए वर्ड सोरस। और ये जो लीफलेट्स हैं, मतलब ये जो लीफलेट्स हैं जो मैंने अभी आपको बताया, इनके अंदर जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है सोराई, और इन सोराई में क्या होते हैं? स्पोरेंजिया, ठीक है, ओके। इसके बाद सोरेंजिया, अ, सॉरी, सोरस को कवर करने के लिए कवरिंग होती है। अब ये जो कवरिंग है इसको हम इंडूशियम बोलते हैं। अब ये इंडूशियम फॉल्स भी हो सकती है और ट्रू भी हो सकती है। तो एडिएंटम के केस में ये फॉल्स होती है क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, जो लीफलेट होता है उसी का ही थोड़ा सा मार्जिन जो है वो एक फॉल्स कवरिंग प्रोवाइड करता है इस सोरस को। और ये कवरिंग किस लिए होती है? प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है। यानी कि ये जो इंडूशियम है किसके लिए? प्रोटेक्शन के लिए। ट्रू इंडूशियम में क्या होता है, ड्रायोप्टेरिस के केस में ये होता है, यहाँ पर क्या होता है, एक मेम्ब्रेन जो है वो बन जाती है, ठीक है ना, पर्टिकुलर एक मेम्ब्रेन बन जाती है, एक शीथ बन जाती है जो कि सोरस को कवर करके रखती है, तो इसको हम बोलते हैं ट्रू इंडूशियम, ठीक है। ये हमने लास्ट टाइम भी बात की थी रेमेंटा के बारे में कि कुछ स्केल्स होते हैं, कुछ हेयर और स्केल लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि यंग लीव्स पर, यंग राइजोम्स पर, पेटियोल्स पर and rachis of, uh, mature leaves पर जो है अराइज होते हैं, जिनको हम रेमेंटा बोलते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट इज, अब इनका जरा स्ट्रक्चर देख लेते हैं क्योंकि हमें पता है कि अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन है, स्पोरोफाइट एंड गैमेटोफाइट दो, अ, जो है फेजेस में अल्टरनेट होती है जनरेशन। तो जो स्पोरोफाइट है they are spore producing diploid structures, ठीक है। और ये स्पोर, अ, स्पोरोफाइट्स कैसे बनते हैं, कहाँ बनते हैं, वो देखते हैं एक बार। तो ये देखिए ये किस तरह से लीफलेट्स बन चुके हैं, ठीक है ना। ये मिडरिब है और ये मिडरिब, एक मिनट मैं जरा चेंज कर लेता हूँ पेन।
यस, आई होप अब तो आपको भाई, तो ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये क्या है, मिडरिब है, ठीक है। और ये क्या है, ये सब जो, अ, स्मॉल स्ट्रक्चर्स हैं ये क्या है, अ, लीफलेट्स हैं। और ये पूरा जो पूरा लीफ है, क्योंकि बहुत लार्ज साइज के इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, फ्रंट बोलते हैं, ठीक है। तो लीफलेट्स हो गई। अब ये जो लीफलेट्स हैं, इन लीफलेट्स में देखिए ये स्ट्रक्चर्स हैं सोराए। अब अगर हम एक सोरस को लें, एक सोरस को अगर हम लें तो हम देखेंगे उसके अंदर एक स्टॉक्ड स्पोरेंजियम होता है, ठीक है। स्टॉक्ड स्पोरेंजियम, बहुत सारे स्पोरेंजियम होते हैं तो उनको हम स्पोरेंजिया बोलते हैं और सिंगुलर को हम स्पोरेंजियम बोलते हैं। यहाँ पर मैंने आपको बताया इंड्यूशियम फॉर प्रोटेक्शन, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर ये जो स्पोरेंजियम है, अब ये स्पोरेंजियम का किस तरह का स्ट्रक्चर है, ये इसका स्टॉक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेल्स जो है एक इलोंगेटेड स्ट्रक्चर बनाती है जिसको हम बोलते हैं स्टॉक, और ये जो है इसका जैकेट है। ये जो जितने भी सेल्स हैं जैकेट। अब जैकेट में दो तरह के सेल्स हैं, एक तरह के सेल्स को हम एनुलस बोलते हैं। ये जो जैकेटेड सेल हैं जो थिक हैं, थोड़े मोटे जो सेल्स हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, एनुलस। और ये बाकी जो रिमेनिंग जो सेल्स हैं इस जैकेट के, इनको हम क्या बोलते हैं, अ, स्टोमियम, ठीक है। अब अंदर क्या है इस पूरे स्ट्रक्चर स्पोरेंजियम के अंदर क्या है, स्पोर मदर सेल्स हैं जो कि कैसी हैं, डिप्लॉइड है। अब ये स्पोर मदर सेल्स में क्या होगी, मियोसिस होगी and they will give rise to haploid spores. Haploid spore separate होंगे, जर्मिनेट करेंगे और क्या बनाएँगे, गैमेटोफाइट। और गैमेटोफाइट के पास दो स्ट्रक्चर्स होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो गैमेटोफाइट है, यहाँ पर जो गैमेटोफाइट है वो मोनोशियस है। तो मोनोशियस होने की वजह से ये अगर हम देखें तो ये देख सकते हैं spore mother cell, spore mother cell में मियोसिस हुई तो हैप्लोइड स्पोर बने, जर्मिनेट किया, जर्मिनेट करने के बाद ये, अ, जो है ग्रो करेगा और ग्रो करने के बाद एक प्रोथैलस, प्रोथैलस हम क्या बोलते हैं, free living green and photosynthetic जब गैमेटोफाइट होता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, अ, प्रोथैलस बोलते हैं, ठीक है। Thallus like body but it should be green, photosynthetic and free living. यहाँ पर आप देख सकते हैं राइजोइड्स, ठीक है, जो कि यूनिसेलुलर राइजोइड्स है गैमेटोफाइट के बाद, ये एंथ्रीडिया है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एंथ्रीडिया है यानी कि मेल गैमेटोफाइट, और यहाँ पर ये आर्किगोनिया है जो कि फीमेल गैमेटोफाइट। तो एक प्रोथैलस में ही दोनों स्ट्रक्चर्स है, that's why we call it monoecious. अब ये जो आर्किगोनिया एंथ्रीडियम है, ये एग प्रोड्यूस कर, आर्किगोनिया जो है एक मैंने आपको बताया फ्लास्क शेप एग प्रोड्यूस करेंगे, मतलब, अ, फ्लास्क शेप स्ट्रक्चर प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है ना। और उस, अ, उसके उस स्ट्रक्चर के अंदर यानी कि जो आर्किगोनिया है, ये आर्किगोनियम जो होगा वो एक फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर होगा, उस फ्लास्क, अ, शेप्ड स्ट्रक्चर में एग होगा, ठीक है ना। और यहाँ पर जो एंथ्रीडियम है वो स्पर्म प्रोड्यूस करेगा और ये स्पर्म जो है with the help of water ये, अ, एग में जाएगा, ठीक है। वहाँ पर फर्टिलाइजेशन होगा और फर्टिलाइजेशन होने के बाद जाइगोट, जाइगोट के बाद एम्ब्रियो और एम्ब्रियो के बाद आपका जो है क्या बन जाएगा, एक दोबारा से एक जो है स्पोरोफाइट बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का स्ट्रक्चर आपका दोबारा से बन जाएगा, ठीक है। सो इतनी बात आई होप आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ पर भी मैंने वही सब चीज़ बताई कि एक लीफ है, लीफ के अंदर बहुत सारे लीफलेट्स हैं, लीफलेट में सोराई है, एक सोरस में स्टॉक्ड स्पोरेंजिया है, एक स्पोरेंजिया की बात करें तो उसमें सिंगल लेयर्ड जैकेट है और उस जैकेट के अंदर ये जो है आपका ये पूरा जो जैकेट ये बनाया है, ये जैकेटेड है ना, बताया था मल्टी सेलुलर जैकेटेड सेक्स ऑर्गन्स यहाँ पर होती हैं।
ठीक है, तो ये जो सेल्स है पूरी जैकेटेड है, ये जैकेट है, और इस जैकेट के अंदर क्या है, 12 से 16 डिप्लॉइड स्पोर मदर सेल्स हैं। अब स्पोर मदर सेल्स में क्या होती है, मियोसिस, स्पोर्स बन जाते हैं, हैप्लोइड स्पोर्स, स्पोर जर्मिनेट करते हैं और ग्रो करके गैमेटोफाइट बना लेते हैं, जो कि प्रोथैलस कहलाता है। मार्जिनल जो रो है जो थिकंड होती हैं, थिक होती हैं सेल्स, उनको हम एनुलस बोलते हैं यहाँ पर इस जैकेट की सेल्स को ही। और रिमेनिंग जो मार्जिनल सेल्स हैं किसकी, इसी जैकेट की, ठीक है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, स्टोमियम बोलते हैं। तो यही सारी चीज़ मैंने यहाँ पर आपको बताई है पहले इस डायग्राम के मदद से, और यही सब चीज़। तो जो चीज़ें याद रखने की हैं वो इजीली सम, अब कंसेप्ट भी आपको समझ में आ गया, कहाँ पर सोराई है, क्या इंडूशियम है, किस तरह से है, रामेंटा क्या है, सारी चीज़ आई होप आपको समझ में आ गई होगी। स्पोरोफाइट, गैमेटोफाइट, लाइफ साइकिल मैंने आपको स्टार्टिंग में ही समझा दी थी, हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल। और हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल का मतलब क्या है, ऑलमोस्ट 60-40 का रेशियो होगा हैप्लोइड और डिप्लॉइड स्ट्रक्चर्स में और उनके टाइम फेज में, ठीक है। तो वही चीज़ है, और आई होप कि आपको सब कंसेप्ट समझ में आए होंगे, अच्छे से समझ में आए होंगे। मैंने सारी चीज़ बहुत ही ध्यान से, बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश की है आपको, और मैंने कोई भी टॉपिक जो है मैं छोड़ता नहीं हूँ, कोई भी एन सी ई आर टी में जितना दिया हुआ है उससे भी मैं आपको ज़्यादा करवाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि ये जो हमारी प्रिपरेशन है ये फोकस्ड है, इसका पूरा पूरा, अ, जो, अ, मैं कहता हूँ कि जो तैयारी करने का हमारा जो तरीका वो नीट पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम लेकर चल रहे हैं, ठीक है। आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू को भी इंक्लूड हमने किया हुआ है इसमें, तो आपके दोनों ही गोल जो है वो, अ, सॉल्व हो जाएंगे हमारे इन वीडियोज़ से। आप अपने नोट्स बनाइए, आप एन सी ई आर टी में भी एक ग्लांस लेते हुए चलिए, हालांकि मैं एन सी ई आर टी से कुछ नहीं छोड़ता हूँ। अगर आप इसी चीज़ के, इन्हीं वीडियोज़ के पीडीएफ फॉर्मेट में अगर नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं, you can join my Telegram channel, और, अ, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसका नाम है biology ज्ञान बाय विनय अत्री, ठीक है। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So till then, thank you, thank you very much.